हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पाइथन के बारे में। सबसे पहले हम देखते हैं कि पाइथन होता क्या है। तो पाइथन है एक प्रोग्रामिंग भाषा है, जैसा कि C, C plus plus, V B dot net, Java, P H P और भी कई सारी लैंग्वेजेज है। तो पाइथन को हम काम में लेते हैं कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग करने के लिए। पाइथन को गुइडो वैन रोसुम द्वारा बनाया गया था और उन्नीस सौ इक्यानवे, नाइनटीन नाइन्टी वन में इसको जारी किया गया था। तो कई बार एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में ऐसे भी पूछ लेते हैं कि किसके द्वारा बनाई गई थी, तो ये हमें याद रखना है, गुइडो वैन रोसुम द्वारा ये बनाई गई थी। अब पाइथन है, उसके उपयोग क्या-क्या है। हमारे पास प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस तो पहले से भी खूब सारी है, तो फिर क्या कारण है कि पाइथन को बनाया गया, उसके क्या-क्या उपयोग है। तो सबसे पहला जो उसका यूज है वो है वेब डेवलपमेंट में। तो वेब डेवलपमेंट में हमारे पास पहले से कौन-कौन सी लैंग्वेजेस है, जावा है, A S P dot net है और पी एच पी है। और ये बाकी जो तीन लैंग्वेज मैंने बताई उनकी तरह ही पाइथन है, वो भी क्या है, सर्वर साइड है। ये सारी लैंग्वेजेस सर्वर साइड है। अब जो वेबसाइट हम बनाते हैं उसके दो पार्ट होते हैं, एक सर्वर पर चलता है, एक क्लाइंट पर चलता है। क्लाइंट पर चलेगा उसको क्लाइंट साइड बोलेंगे, सर्वर पर चलने वाले को सर्वर साइड। क्लाइंट के ऊपर कौन सा कोड रहता है, एच टी एम एल और जावास्क्रिप्ट। आपको ब्राउजर के अंदर आप राइट क्लिक करके देखेंगे व्यू सोर्स कोड, तो आपको एच टी एम एल और जावास्क्रिप्ट ये दो ही कोड आपको दिखेंगे। जो हमारी पी एच पी है, A S P dot net है, जावा है, पाइथन है, ये कोड चलता है सर्वर के ऊपर, इसलिए इसको बोलते हैं सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज। दूसरा इसका यूज है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए। वेबसाइट के अलावा भी जो सॉफ्टवेयर अपन बनाते हैं जो सिर्फ अपने पीसी के ऊपर चलते हैं, जिनको डेस्कटॉप एप्लीकेशन भी बोल सकते हैं, तो वो सॉफ्टवेयर भी हम इसमें बना सकते हैं। इसके बाद में है इसका यूज मैथमेटिक्स में। तो मैथमेटिक्स में जो कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस आती है, बहुत ही जटिल गणनाएं जो हमें करनी पड़ती है, वो हम पाइथन की हेल्प से कर सकते हैं। इसके बाद में सिस्टम स्क्रिप्टिंग, तो सिस्टम स्क्रिप्टिंग है उसके अंदर भी हम पाइथन का यूज करते हैं। तो ये तो इसके पाइथन के यूज हो गई। इसके बाद में कि पाइथन क्या-क्या कर सकता है, पाइथन की कैपेबिलिटीज क्या है, क्या-क्या कैपेसिटी है, कितनी ताकत है इसके अंदर। तो सबसे पहले अपने जैसे देखा कि वेबसाइट डेवलप करने के लिए काम में लेते हैं, तो वेब एप्लीकेशन बनाने के लिए पाइथन का उपयोग करते हैं। और ये कहाँ पर चलती है, सर्वर साइड पर, तो ये सर्वर के ऊपर इसका उपयोग किया जाता है।
दूसरा है पाइथन है वो डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर रन कर सकती है। प्लेटफॉर्म्स का मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम्स। तो जनरली ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं Windows, Mac, Linux, Raspberry Pi इस तरह के, तो इन पर सब पर ये रन कर सकती है। तो काफ़ी पावरफुल लैंग्वेज है ये। इसके बाद में क्या पाइथन है वो डेटाबेस सिस्टम से भी जुड़ सकता है। कोई भी लैंग्वेज है वो डेटाबेस को सपोर्ट करना ज़रूरी है, नहीं तो उसका कोई यूज नहीं रह जाएगा। अब डेटाबेस कहाँ काम में लेते हैं, कोई भी सॉफ्टवेयर या वेबसाइट बनाते हैं उसका डेटाबेस होता है हमारे पास। वेबसाइट है वो दो तरह की होती है, स्टेटिक और डायनामिक। स्टेटिक के अंदर क्या होता है कि सिर्फ एच टी एम एल के अंदर प्रोग्रामिंग की जाती है, वो कोड है वो स्टेटिक रहता है, वो आप एक साल दो साल बाद में भी देखोगे तो वैसा ही दिखेगा। अगर आपको उसमें कुछ चेंज करना है तो आपको एच टी एम एल की जो फाइल है उसके अंदर चेंज करना पड़ेगा। दूसरी तरफ डायनेमिक जो वेबसाइट होती है वो डेटाबेस से जुड़ी हुई रहती है। जैसे जैसे डेटाबेस अपडेट होगा उसके अंदर आपको चेंजेस दिखेंगे। जैसे आपकी फेसबुक है, व्हाट्सएप है, या आजकल जितनी भी जो वेबसाइट्स है बड़ी बड़ी है, बैंक की वेबसाइट्स है, I R C T C वगैरह, टिकट वगैरह बुक करने के लिए काम में लेते हैं, तो ये सब क्या है, डेटाबेस से कनेक्टेड है। और डेटाबेस में जैसे जैसे अपडेट होता है वो डेटाबेस उसका अपडेट है वो वहाँ पर अपने को रिफ्लेक्ट होता है। तो पाइथन है वो डेटाबेस से जुड़ सकता है। इसके साथ में ही फाइल्स को रीड और मॉडिफाई करने की भी ताकत पाइथन रखता है। फाइल्स को रीड कर सकता है और पहले से जो फाइल्स एग्जिस्टिंग है उनको मॉडिफाई भी कर सकता है। पाइथन का उपयोग है वो बिग डेटा को हैंडल करने के लिए किया जाता है। आजकल बिग डेटा का नाम हम काफ़ी ज़्यादा सुन रहे हैं। बिग डेटा में क्या होता है कि हमारे पास जो डेटा वेयर हाउस होता है वहाँ से हम डेटा को माइन करते हैं। जो बड़ी बड़ी कंपनीज है, बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, फिर उस डेटा को वो स्टडी करते हैं और फिर प्लानिंग करते हैं कि कैसे ऑर्गेनाइजेशन है या जो उनका बिजनेस है उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट में लाया जाए। तो वो डेटा है उसकी साइज़ बहुत ज़्यादा होती है, तो पाइथन है उस बिग डेटा को हैंडल करने में सक्षम है। पाइथन है उसका जो सिंटेक्स है, या जो हम इंग्लिश में या हिंदी में बोलते हैं सेंटेंस भाषा के अंदर, प्रोग्रामिंग में इधर सिंटेक्स बोलते हैं या फिर वाक्य विन्यास, तो वो क्या अंग्रेजी भाषा की तरह सरल है। हमने एक वीडियो बनाया था पहले, उसमें हमने देखा था कि जो हमारी लैंग्वेजेस वो डेवलप हुई, सबसे पहले आई इसके अंदर मशीन लैंग्वेज, बाइनरी लैंग्वेज, उसके बाद में असेंबली लैंग्वेज, फिर जो लो लेवल लैंग्वेज आई है प्रोसीजरल, फंक्शनल, फिर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। तो पाइथन है वो काफ़ी ईजी है क्योंकि इसका जो सिंटेक्स है वो अंग्रेजी भाषा के समान होता है। तो जैसे जैसे हमने लैंग्वेजेस के अंदर सुधार करते गए, डेवलप करते गए, तो हमें उनको समझने में आसानी होती गई।
पाइथन है वो इंटरप्रेटर सिस्टम पर चलता है, जिसका अर्थ है कि जैसे कोड लिखा जाता है उसको एग्जीक्यूट किया जा सकता है। लैंग्वेजेस दो तरह की होती है, कुछ लैंग्वेजेस को कंपाइल किया जाता है, कुछ को इंटरप्रेट किया जाता है। कंपाइलर में क्या होता है कि जितनी भी लाइनें प्रोग्राम्स में लिखी हुई है, सौ, पचास, सौ, दो सौ, तीन सौ, उनको एक साथ कंपाइल करते हैं और एक साथ जितनी भी एरर्स, ग्रामेटिकल एरर्स है, उनको बता दिया जाता है कि इतनी सारी एरर्स है, पाँच, दस, बीस एरर्स। इंटरप्रीटर है, उसमें क्या होता है, जैसे जैसे हम लिखते हैं वैसे लाइन बाय लाइन उसके अंदर उसको चेक किया जाता है। अगर एक लाइन के अंदर एरर आ गई है तो उसके नीचे वो नहीं जाएगा, पहले उस एरर को अपने को ठीक करना पड़ेगा तभी नीचे वाली लाइन में जाएगा। तो इस तरह से पाइथन है वो इंटरप्रेटर सिस्टम पर चलता है, जबकि हम देखें दूसरी तरफ तो सी, सी प्लस प्लस वगैरह है वो कंपाइलर सिस्टम पर चलते हैं। पाइथन डेवलपर्स को अन्य प्रोग्रामिंग भाषाओं की तुलना में कम लाइनों के साथ प्रोग्राम लिखने की अनुमति देता है। जैसा कि हमने देखा कि ये बिल्कुल इसका सिंटेक्स है वो इंग्लिश लैंग्वेज की तरह होता है, तो इसमें फालतू की चीज़ें कुछ भी नहीं है। जैसे मैं एग्जांपल से बताऊं आपको कि हम जनरली जो लैंग्वेजेज है उनमें सिंटेक्स जो स्टेटमेंट टर्मिनेटर है उसमें हम सेमीकोलन काम में लेते हैं, लेकिन यहाँ पर पाइथन में हमें सेमीकोलन लगाने की ज़रूरत नहीं है। हम ऐसे ही उसको छोड़ देंगे, नीचे वाली लाइन में आ जाएंगे, इसका मतलब वो सेंटेंस ख़त्म हो चुका है। दूसरा हम देखें तो जैसा कि पीएचपी में भी होता है, सी, सी प्लस प्लस वगैरह में हम क्या करते हैं कि एक वेरिएबल बनाने के लिए पहले उसका डेटा टाइप बताते हैं, डेटा टाइप, उसके बाद में उसका नाम, तो वो डिक्लेयर होता है। जैसे इंट ए, तो ए एक वेरिएबल बनाए, उसका डेटा टाइप है इंट। लेकिन पीएचपी में या फिर पाइथन में हम देखें तो यहाँ पर क्या होता है, सिर्फ आप ए लिख दोगे, उसका अपने को कोई डेटा टाइप बताने की ज़रूरत नहीं है। उसमें जिस टाइप की वैल्यू हम असाइन करेंगे उसी टाइप का डेटा टाइप उसका बन जाएगा। तो ये हमें बहुत ही कम मेहनत करनी पड़ती है। यहाँ पर डेटा टाइप भी नहीं लिखना है, सेमीकोलन भी नहीं लगाना है। ऐसी और भी दूसरी चीज़ें हैं, जैसे इसमें जो ब्लॉक्स लिखते हैं, आप if else लिखोगे या फॉर लूप वगैरह लगाओगे, उसके अंदर जो ब्लॉक ऑफ कोड रहेगा, पाँच लाइन दस लाइन का जो ब्लॉक रहेगा कोड का, उसमें हम उन लैंग्वेजेस में क्या करते हैं, बाकी में उसमें कर्ली ब्रेसेस लगाते हैं। कर्ली ब्रेसेस ओपन करेंगे और क्लोज करेंगे, तो उसके बीच में जितनी भी लाइनें हैं वो उस ब्लॉक के अंदर आ जाएगी, चाहे वो फॉर लूप हो, if else हो, कुछ भी हो। लेकिन पाइथन के अंदर में कर्ली ब्रेसेस लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। वो जैसे जनरली अपन लैंग्वेज के अंदर लिखते हैं, इंडेंट कर देंगे उसको और वो जो एक सीध के अंदर आएगा वो एक ब्लॉक बन जाएगा अपने आप। ये आगे हम जो प्रोग्रामिंग करेंगे तो ये समझ में आएगा। तो ये दो तीन एग्जाम्पल हमने देख लिए, सेमी कोलन का देख लिया, डेटा टाइप बताने की ज़रूरत नहीं है, कर्ली ब्रेसेस की ज़रूरत नहीं है। तो ये लैंग्वेज है वो काफ़ी आसान हो जाती है लिखने के लिए भी और सीखने के लिए भी, और उसके अंदर बहुत सारा टाइम हम बचा सकते हैं, मेहनत बचा सकते हैं। इसी का रिजल्ट है कि इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है वो आसानी से बनाए जा सकते हैं, कम टाइम लगता है और टाइम कम लगेगा, टाइम is money, तो मनी भी कम लगेगी।
पाइथन है उसको प्रोसीजरल तरीके से, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड तरीके से और फंक्शनल तरीके से, किसी भी तरीके से हम व्यवहार में उसको ले सकते हैं। ये मैंने बताया था procedural, functional, object oriented. C language है वो प्रोसीजरल लैंग्वेज में आती है, उसमें फंक्शन भी बनाते हैं। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मैंने एक वीडियो में बताया था ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का एग्जांपल लेके कि वो कैसे एब्स्ट्रैक्ट होती है, डेटा हाइडिंग होती है, उसके अंदर एनकैप्सुलेशन होता है। अब एक एग्जांपल से हम इसको समझते हैं। अगर हमें प्रिंट करवाना है हेलो वर्ल्ड, स्क्रीन के ऊपर हमें प्रिंट करवाना हेलो वर्ल्ड या कोई दूसरा सेंटेंस आप प्रिंट कराना चाहते हैं तो लिखना है हमें प्रिंट, ब्रैकेट के अंदर डबल कोट्स में जो भी स्ट्रिंग लिखनी है वो वैसे की वैसी प्रिंट हो जाएगी। अब बाकी जो लैंग्वेजेस है उसमें हम क्या करते थे, स्टेटमेंट टर्मिनेटर के लिए लगाते थे सेमीकोलन, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई सेमीकोलन हमने नहीं लगाया, फिर भी ये काम करेगा। अब इसका आउटपुट आएगा हेलो वर्ल्ड, जो कि अपन ने इसके अंदर डबल कोट्स में लिखा है। अगर आप और कुछ लिखेंगे तो वो भी वैसा का वैसा प्रिंट हो जाएगा।